नमस्कार मैं सोनी ओचा आप देख रहे हैं NN24 न्यूज बढ़ते हैं 36 गड़ की प्रमुख खबरों की ओर आत्री को लेकर भक्ति में बातावरण देखने को मिल रहा है बीती रात भी अन्य एंड अन्ना ग्रूप के तत्वधान में संदान भजन संध्या का आयोजन कराया गया जिसमें भक्तगण जूमते नजर आए राम जिन का नाम है आयोज़ जिन का धाव है ऐसे रहुन अन्दन को हमारा प्रणाम है सिरहसारदं तेश्वरी मंदर के सामने आयोजित भजन संध्या में स्थानिय कलाकारों ने ऐसा शमा बांधा की देर रात तक भक्तों की भीड परीसर के आसपास ही जमी रही माता की चौपाई गीत और भजन से पूरा नगर गुन जुठा भक्तगर दुख तकलीफ बूल कर सिर्फ माता की जगराते में लीन रहे यहां दो अप्रेल से लगातार भजन किर्टन कराया जा रहा है नगर में ग्रामड में नागरिकों द्वारा प्रति दिन भजन संध्या का आयोजन कराया जा रहा है सब्तमी की रात अन्ना एंड अन्ना ग्रूप्स के संचालक राज नाइडू ने कारिक्रम आयोजित करवा कर लोगों को भक्त गीतों से जूमने पर मजबूर कर दिया देर रात तक चली भजन संध्या में बड़ी संख्या में नगर के नागरिक मौजूद रहे दूसरी तरफ दस अप्रेल को रामनौमी के अउसर पर प्रस्तावित सोभा यात्रा को भव्य बनाने जम कर प्रचार प्रशार किया जा रहा है पिछले तीन दिनों से लगातार बाइक रैली निकाली जा रही है जो नगर के प्रतेक मार्ग गली मुहले से गुजर रही है इसी बीच जैश्री राम के नारे लगाए जा रहे है रामनौमी को लेकर युवाओं में भारी जोश देखने को मिल रहा है दस अप्रेल को आयोजित भव्य रैली में 25,000 से अधिक लोगों के आने का अंदेशा है नौरात्री पर 9 दिन तक मादुर्गा के बिविन्य रूपों की विदिविधान से पूजा की जाती है दो अप्रेल से सुरू हुई चैत्र नौरात्री दस अप्रेल को संपन्न होने वाली है इन 9 दिनों तक मादुर्गा के 9 रूपों देवी शैल पुत्री, ब्रह्म चारणी, चंद्रगटा, कुंड माया, सकंद माता, कात्यानी, कालरात्री, महागौरी और देवी सिद्र दायत्री की विशेश पूजा अर्चना की जाती है चैत्र नौरात्री में देवी दुर्गा की पूजा अर्चना करने से इनसान के भीतर सकरात्मक उर्जा का वाश होता है यही कारण है कि पूरे 9 दिन तक लोग माता की उपासना करते है